फ्रेंड्स, हम लोग महासागरों की तलीय आकृतियों को देख रहे हैं। तो हम लोगों ने अटलांटिक महासागर को कवर कर लिया, हिंद महासागर को कवर कर लिया और आज के वीडियो में अंतिम रूप से हम लोग प्रशांत महासागर को कवर करेंगे। तो देखिए, बात करते हैं प्रशांत महासागर की तलीय आकृतियों की। प्रशांत महासागर विश्व के तीन प्रमुख महासागरों में सबसे बड़ा है। ये इंडोनेशिया समूहों द्वारा हिंद महासागर से जुड़ा है एक और एक बहुत ही उथले बैरिंग स्ट्रेट द्वारा आर्कटिक महासागर से जुड़ा है। तो इन चीज़ों को मैंने अपना जो बेसिक वाला वीडियो था बेसिक्स का, उसमें आपको बताया था। ये पश्चिम में एशियाई तट से पूर्व में अमेरिकी तट तक तथा उत्तर में बेरिंग स्ट्रेट से दक्षिण में अंटार्कटिका से जुड़ा है। पश्चिम की ओर महासागर में अनेक सीमांत सागर हैं, जैसे इसमें जापान सागर आ जाता है, ओखोटस्क सागर आ जाता है, सिलेबस सागर आ जाता है, कोरल सागर आ जाता है, पूर्वी चीन सागर आ जाता है, येलो सागर आ जाता है। ये सारे जो सागर हैं इसमें एक तरह से सीमांत सागर हैं। महासागर की औसत गहराई लगभग 5000 मीटर है। प्रशांत महासागर तीनों प्रमुख महासागरों में सबसे कम खारा है, यानी इसकी सैलिनिटी सबसे कम है। तो सीमांत सागरों के अतिरिक्त जो महासागर है इसमें बहुत सारे द्वीप भी हैं। आ, तो तीन तरह के द्वीप बेसिकली आपको प्रशांत महासागर में दिखेंगे। बड़े महाद्वीपीय द्वीप यानी कि बड़े बड़े द्वीप, इन आ, इनकी महाद्वीपों से भू आकृतिक सदृश्यता होती है, यानी कि ये जो द्वीप हैं, ये जो आपके आइलैंड हैं, ये वैसे ही दिखते हैं जैसे कि आपके महाद्वीप होते हैं। ये महाद्वीप से कुछ विवर्तनिक क्रियाकलापों द्वारा पृथक्कृत हो गए हैं। तो यानी कि क्या हुआ, जो महाद्वीप है उसी से ये जुड़े हुए थे, लेकिन कोई विवर्तनिक क्रिया हुई कि कोई प्लेट टेक्टोनिक की एक्टिविटी हुई जिसकी वजह से ये महाद्वीप से अलग होकर के अपने आप में एक स्वतंत्र द्वीप के रूप में निर्मित हो गए। एग्जाम्पल है ल्यूशियन द्वीप है, ब्रिटिश कोलंबियाई द्वीप है, चिलियन द्वीप है। इसके बाद आ जाते हैं द्वीपीय चाप या फे, और फेस्टून। ये विनाशकारी प्लेट गतियों के कारण उत्पन्न होते हैं, यानी कि जहां पर दो प्लेट आपस में टकराती हैं वहां पर ये उत्पन्न होते हैं। जहां पर जो हल्की प्लेट है वो निष्पीड़ित हो जाती है या स्क्वीज्ड हो जाती है। स्क्वीज का मतलब होता है जैसे आप किसी चीज़ को हाथ में पकड़ के कस के दबा दें, तो यानी कि ये स्क्वीज्ड हो जाती है और वलित पर्वत बन जाते हैं और इनमें ज्वालामुखी अतिक्रमण भी होते हैं। तो इस तरह के द्वीप कौन से हैं? क्यूराइल है, जापानी द्वीप समूह है, फिलीपीन है, इंडोनेशियाई द्वीप समूह है, ये इसके एग्जाम्पल हो गए। फिर हो जाते हैं छोटे बिखरे हुए द्वीप। तो ये द्वीप जातियों के आधार पर पुनः छोटे समूहों में उपविभाजित है, जैसे मेलानेशिया, माइक्रोनेशिया, पॉलीनेशिया। कुछ द्वीप समूह ज्वालामुखी पदार्थों से बने हैं, जैसे कि हवाई। कोरल द्वीपों के भी उदाहरण पाए जाते हैं, जैसे एलिस, फिजी, फोनाफुटी। यानी ये वो सारे द्वीप हो गए जो आपको प्रशांत महासागर में मिल जाएंगे। प्रशांत महासागर को जॉनस्टोन द्वारा उत्तरी, मध्य, दक्षिण पश्चिमी और दक्षिण पूर्वी चार क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। उत्तरी क्षेत्र आर्कटिक महासागर को स्पर्श करने वाला क्षेत्र है, जिसमें अनेकों खाइयां हैं, जिसकी वजह से औसत गहराई बहुत ज़्यादा है, यानी कि प्रशांत महासागर का उत्तरी क्षेत्र जो आर्कटिक को टच करता है, वहां पर क्या है कि ट्रेंचेस बहुत ज़्यादा हैं, और जब क्योंकि ट्रेंचेस ज़्यादा हैं तो इसकी वजह से यहाँ पर आपको क्या दिखाई देगा कि गहराई बहुत ज़्यादा है। मध्य क्षेत्र में बहुत सारे द्वीप और आ, समुद्री टीले आपको मिल जाएंगे। दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में आपको सीमांत सागर और द्वीप मिलेंगे। दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में आपको सीमांत सागर तो नहीं मिलेंगे, जहां एक कटक प्रमुख है तो इसमें एक कटक आपको मिल जाएगा, लेकिन सीमांत सागर वगैरह नहीं मिलेंगे। तो अब बात करेंगे, देखिए जैसा कि हमेशा करते हैं, सबसे पहले महाद्वीपीय मग्न तट की, यानी कि प्रशांत महासागर का जो शेल्फ है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए महाद्वीपीय मग्न तट पश्चिमी प्रशांत महासागर में जापानी और इंडोनेशियाई द्वीप समूहों में और ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर काफी व्यापक है। ये आपको बड़ा कहाँ कहाँ पे मिलेगा, यानी शेल्फ का विस्तार ज्यादा कहाँ पे है? पश्चिमी प्रशांत महासागर में जो जापान और इंडोनेशिया द्वीप समूह है वहां पर, और ऑस्ट्रेलिया का जो पूर्वी तट है वहां पर आपको कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है काफी विस्तारित, काफी बड़ा दिखेगा। यहाँ महाद्वीपीय मग्न तट की चौड़ाई 1600 किलोमीटर तक भी पहुंच जाती है, यानी 1600 किलोमीटर तक का चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट यहाँ पे मिलता है। और जो औसत गहराई है वो 1000 मीटर तक की ही है, यानी कि गहराई तो बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन चौड़ाई बहुत है। महासागर के इस भाग में पाए जाने वाले द्वीप समूहों में अनेक सीमांत सागर हैं, जैसे आपका देखिए बेरिंग सागर हो गया, जापान सागर हो गया, पीला सागर हो गया, येलो सी हो गया, ये सारे आपको आ, आ, इस हिस्से में मिल जाएंगे, सीमांत सागर आपको मिल जाएंगे। आ, इसके विपरीत पूर्वी प्रशांत की जो पहचान है, यानी कि जो पूर्वी क्षेत्र है वहां पे आपका कैसा मिलेगा, बहुत ही सक्रिय महाद्वीपीय मग्न तट मिलेंगे, यानी कि जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ होगा वो सकरा होगा। औसत चौड़ाई केवल आपको 80 किलोमीटर दिखेगी और कहीं कहीं पे तो केवल 45 किलोमीटर चौड़ा है। तो एक चीज देखिए आपको पता चल गई, एक बार समाप्त कर देता हूं कि जो महाद्वीपीय मग्न तट है, जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है प्रशांत महासागर का, वो एक तरफ पश्चिमी जो हिस्सा है प्रशांत महासागर का, जिसमें जापान, इंडोनेशिया वगैरह जहां पर आ जाते हैं, वहां पर शेल्फ काफी चौड़ा है। वहीं पे अगर हम लोग इसकी तुलना करें आपके पूर्वी प्रशांत के क्षेत्र से, यानी कि जिसको हम लोग अमेरिका का पश्चिमी तट कहते हैं, अगर हम लोग वहां से तुलना करें अमेरिका के पश्चिमी तट से, तो आपको क्या दिखाई देगा कि प्रशांत महासागर का जो शेल्फ है वो काफी पतला है, 80 किलोमीटर और कुछ स्थानों पे 45 किलोमीटर तक का ही है। अच्छा, इसका कारण क्या है? देखिए जो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका की ये आ, प्लेट्स हैं ये टेक्टोनिकली एक्टिव हैं। इसके साथ ही यहाँ पे रॉकीज और एंडीज पर्वत श्रृंखलाएं भी हैं। तो जाहिर सी बात है, मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया था कि जहाँ पे पर्वत श्रृंखलाएं होंगी वहां पर आपको जो शेल्फ है वो पतला मिलेगा या सकरा ज़्यादा अच्छा शब्द होगा, सकरा मिलेगा, नैरो होगा। अब देखिए हम लोग प्रशांत महासागर के कटक की बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पर एक चीज़ है कि इसकी लोकेशन कहाँ पर कौन सी रिज है एग्जैक्ट, ये आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। आपको बस मोटा मोटा पता होना चाहिए कि इसमें कौन कौन से कटक हैं। तो देखिए प्रशांत महासागर की एक विशिष्ट विशेषता है कि इसमें कोई मध्य कटक नहीं है। ये अगर आप नेट जेआरएफ वगैरह का एग्जाम देते हैं तो इम्पोर्टेंट है कि प्रशांत महासागर में कोई मिड ओशियनिक रिज नहीं है। ओशियनिक रिज है, कटक है, लेकिन मिड ओशियनिक नहीं है। आ, बल्कि कुछ कटक महासागर में फैले हुए हैं, जिसमें सबसे प्रमुख है पूर्वी प्रशांत कटक। तो सबसे प्रमुख कौन सा हो गया? पूर्वी प्रशांत कटक। ये कटक पश्चिम में कैलिफोर्निया से लेकर पूर्व में न्यूजीलैंड तक विस्तारित है। तो अगर आप कैलिफोर्निया से चलेंगे तो वहां से लेकर के और फिर आपका जो न्यूजीलैंड है वहां तक आपको ये मिलेगा, और इसको एल्बेट्रोस प्लेटू भी कहते हैं। दूसरी प्रमुख कटक हो गई कोकोस कटक, जिससे उत्तरी दिशा में एल्बेट्रोस पठार की बहिर्वृद्धि माना जाता है। कोकोस कटक दो डिग्री दक्षिणी अक्षांश के निकट दो भागों में विभाजित हो जाता है। पूर्वी भाग है सेंट फेलिक्स जुआन फर्ना, फर्नांडीज कटक, जो चिली के तट के समानांतर है। अब देखिए इसको मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूं because confusing हो जाएगा। तो ये देखिए, ये आपका जु, जुआन फर्नांडीज हॉट स्पॉट है, तो यहीं पे आपकी जुआन फर्नांडीज रिज है, जैसा कि ये आप यहाँ पर लिखा देख पा रहे हैं। तो ये आपकी जुआन फर्नांडीज रिज हो गई। ये किसका हिस्सा है? कोकोस कटक का। तो जो हमारा कोकोस कटक है ये दो भागों में विभाजित होता है। पूर्वी भाग हो गया सेंट फेलिक्स जुआन फर्नांडीज कटक, जो चिली के तट के समानांतर है। कोकोस कटक का पश्चिमी भाग दक्षिण पूर्वी प्रशांत पठार कहलाता है। तो यही देखिए कोकोस कटक दो भागों में डिवाइड किया हम लोगों ने, एक तो सेंट फेलिक्स जुआन फर्नांडीज और इसी का इसी कटक का जो पश्चिमी भाग है, जो दूसरा भाग है कोकोस कटक का, उसको कहते हैं दक्षिण पूर्वी प्रशांत पठार। ये 20 डिग्री से 40 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के बीच पठार के रूप में चौड़ा हो जाता है। अब इन डिटेल्स को ना भी याद तो याद रखें, लेकिन कटक के बारे में आपको पता होना चाहिए। प्रशांत महासागर की एक अन्य प्रमुख कटक है हवाई की कटक, जो 35 डिग्री से 17 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच स्थित है। इस कटक का स्थानिक महत्व है क्योंकि इसमें हवाई और होनोलुलु के द्वीप स्थित हैं। तो आ, जो आपका जाहिर सी बात है हवाई का कटक है, उसमें आपका हवाई द्वीप है। एक अन्य कटक जिसे मार्कस निकर राइस कहते हैं, इसके निकट ही पाई जाती है। इन दोनों कटकों में जल की गहराई 2000 से 3000 मीटर है। अब देखिए बात करेंगे पश्चिमी प्रशांत महासागर की। तो यहाँ पर न्यूजीलैंड के पश्चिमी तट और तस्मानिया के दक्षिण में कुछ ही कटक महत्वपूर्ण हैं। तो जो न्यूजीलैंड का पश्चिमी तट है और जो तस्मानिया का दक्षिण है, वहाँ पे कुछ ही महत्वपूर्ण कटक हैं। जो चैथम राइज हो गया, दक्षिण तस्मानिया कटक हो गया, ये कुछ यहाँ के प्रमुख कटक हो गए।
लॉर्ड होवे राइज और नोरफोक द्वीप कटक ऑस्ट्रेलिया और फिजी बेसिन के बीच पाए जाते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया और फिजी बेसिन के बीच आपको दो कटक मिल गए, लॉर्ड होवे राइज और नोरफोक द्वीप कटक। तस्मानिया मुख्य कटक आगे हिंद और अंटार्कटिक कटक में मिल जाती है। औरिपीक न्यूगिनी राइज और कोरोलाइन सोलोमन कटक जैसा कि नाम सुझाते हैं, न्यूगिनी और सोलोमन द्वीपों के निकट स्थित हैं। तो औरिपिक न्यूगिनी राइज आपको कहाँ पे मिलेगा? आ, न्यूगिनी द्वीप के पास। और कोरोलाइन सोलोमन कटक कहाँ पे मिलेगा आपको? सोलोमन द्वीप के पास मिलेगा। इसके बाद देखिए आते हैं प्रशांत महासागर के बेसिन। तो मध्य कटक की अनुपस्थिति में बेसिनों का प्रशांत महासागर में पूर्वी और पश्चिमी भागों में कोई विभाजन नहीं है। देखिए जब रिज होगी, जब कटक होगा, तभी तो एक हिस्से को हम लोग कहेंगे पूर्वी हिस्सा है और दूसरे हिस्से को कहेंगे पश्चिमी। जब बीच में ये रिज ही नहीं है तो फिर इसका कोई पूर्वी पश्चिमी विभाजन भी नहीं है। आ, बल्कि पूरे महासागर में बेसिन अथवा अवनमन पाए जाते हैं। तो पूरे महासागर में बेसिन या डिप्रेशंस पाए जाते हैं। प्रशांत महासागर के कुछ प्रमुख बेसिन के विषय में हम लोग बात करते हैं यहाँ पर, आ, जैसे कि फिलीपीन बेसिन हो गया, फिजी बेसिन हो गया, एल्यूशियन बेसिन हो गया, पश्चिमी कैरोलाइन बेसिन हो गया, पूर्वी कैरोलाइन बेसिन हो गया, आ, पूर्वी ऑस्ट्रेलियाई और दक्षिण ऑस्ट्रेलियाई बेसिन हो गया, दक्षिणी पश्चिमी प्रशांत बेसिन हो गया और दक्षिण पूर्वी प्रशांत बेसिन हो गया, फिर प्रशांत अंटार्कटिक बेसिन हो गया। तो ये वो सारे बेसिन हो गए जो आपके प्रशांत महासागर में पाए जाते हैं। तो इसमें से कुछ जो आपके इंपॉर्टेंट हैं, जैसे south west Pacific basin, sorry basin, central Pacific basin, ये सभी यहाँ पर आपके दिए भी गए हैं। तो इसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके साथ ही जैसे हम लोगों ने हवाई रिज की बात की थी तो उसकी भी लोकेशन यहाँ पे दी गई है। आ, मिड पैसिफिक माउंटेन्स को यहाँ पे दिखाया गया है। इसके साथ ही आपकी जो नॉर्थ वेस्ट पैसिफिक बेसिन है वो यहाँ पर है। तो यानी कि मैप में आपको जो प्रमुख बेसिन है वो देखने को मिल जाएंगे। इसके साथ ही जो प्रमुख कटक हैं, जो अभी हम लोग कटक की पिछली स्लाइड में बात कर रहे थे, तो जैसे नस्का रिज है और पेरू बेसिन है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मैप में मिल जाएंगी। साउथ ईस्ट पैसिफिक बेसिन दिखाया गया है। तो आ, इन सभी बेसिनों की जो गहराई है 4000 मीटर से 6000 मीटर के बीच है। पश्चिम कैरोलाइन बेसिन और पूर्व कैरोलाइन बेसिन और न्यूगिनी राइस द्वारा पृथक्कृत हैं। तो जो न्यूगिनी राइस है वो कैरोलाइन बेसिन को दो भागों में डिवाइड करता है, पश्चिमी और पूर्वी। इसके बाद देखिए प्रशांत अंटार्कटिका बेसिन चिली के पश्चिमी दक्षिण पश्चिम तक विस्तारित है। इन सभी बेसिनों के नाम इनके स्थान के अनुसार रखे गए हैं। तो जो जहाँ पर जो स्थान है उसी के नाम पर बेसिन भी रखा गया है, बेसिन का नाम रखा गया है। फिर आ जाता है प्रशांत गर्त। प्रशांत महासागर में अनेक गर्त अथवा खाई पाई जाती हैं, जिनमें से 32 खाई जो है, 32 जो ट्रेंच हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। विश्व की सबसे गहरी खाई जो है मैरियाना खाई, मैरियाना ट्रेंच, वो यहीं पर है।
इस खाई का सबसे गहरा भाग चैलेंजर गर्त कहलाता है। तो वास्तव में विश्व की पांच सबसे गहरी जो खाइयां हैं वो प्रशांत महासागर में ही हैं। इसके साथ प्रशांत महासागर में कुछ प्रमुख खाइयां टोंगा खाई, फिलिपाइन खाई, कुरील कमचटका खाई वगैरह हैं। तो ये सारी देखिए जो खाई है इनकी गहराई है वो दी गई है, लेकिन मैं रटने को कभी भी आ, प्रीफर नहीं करता हूँ। तो आप इनका नाम देख सकते हैं, लोकेशन देख सकते हैं मैप में। जैसे कि जो मेन मेन ट्रेंच हैं, जैसे मैरियाना ट्रेंच हो गई आपकी, एल्यूशियन ट्रेंच हो गई, इस तरह की जो आपकी मेन मेन ट्रेंच है उसको यहाँ पर बताया गया है। इनकी लोकेशंस को आप देख सकते हैं, मैपिंग में आपकी हेल्प करेगी। तो ये आपके हो गए गर्त, प्रशांत महासागर के गर्त यानी कि ट्रेंचेस। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ तक पहुँचते पहुँचते हम लोगों ने जितने भी ओशियन हैं उनकी तलीय आकृतियों को डिस्कस कर लिया है। अब देखिए चाहे किसी पार्ट पे आए, जैसे कि क्वेश्चन आ गया कि जो पैसिफिक ओशियन है इसकी रिज के बारे में लिखिए तो भी आप लिख सकते हैं, और अगर पैसिफिक ओशियन की पूरी तलीय आकृति के बारे में पूछा जाए तो भी आप लिख सकते हैं। और इसके साथ ही कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि प्रशांत महासागर जो है इसमें जो आपका आ, अमेरिका का तट है वहाँ पर प्रशांत खासकर जो आपका पश्चिमी अमेरिका का तट है वहाँ पर आपका जो प्रशांत महासागर का शेल्फ है वो ज़्यादा चौड़ा क्यों नहीं है, वो सकरा क्यों है, नैरो क्यों है, तो इसको भी आप कर सकते हैं। इस तरह के आप जितने भी क्वेश्चंस आएंगे उन सभी को अब आप कर सकते हैं।